पिछले साल मार्च की शुरुआत में ही दिल्ली में कोरोना ने दस्तक दी। इसके पहले शिकार थे रोहित दत्ता। पेशे से कारोबारी 46 वर्षीय रोहित उन दिनों को याद करते हुए आज भी सिहर उठते हैं। वो कहते हैं कि एक साल पहले कोरोना की वजह से एक घना अंधेरा था, ना कोई दवा थी, ना ही इससे बचने के उपाय। ये अच्छी बात है कि एक साल के बाद हम लोग उजाले में आ चुके हैं। कोरोना के प्रभाव को कम करने वाली दवाएं आ चुकी हैं। टीकाकरण पूरे देश में शुरू हो चुका है। हजारों लोगों को टीका लग चुका है। जल्द ही ये आंकड़ा लाखों में और फिर करोड़ों में पहुंच जाएगा। कोरोना के खात्मे में ये सबसे बड़ी उम्मीद हम सबके सामने है। टेक्निकल टेक्सटाइल में कारोबारी मयूर विहार फेज 2 निवासी रोहित ने बताया, वो कारोबार के सिलसिले में पिछले साल फरवरी में इटली गए थे। 25 फरवरी को वापस लौटे तो हल्का बुखार हुआ। नजदीकी डॉक्टर के पास गए और दवा ली, लेकिन दवा का असर नहीं हुआ। 29 फरवरी को राम मनोहर लोहिया अस्पताल पहुंचे। यहां कोरोना की जांच हुई। 2 मार्च को रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसके बाद सफदरगंज अस्पताल में भर्ती हुए। उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स का व्यवहार ऐसा था कि उनके प्रति मेरे मन में जो नकारात्मक विचार थे सब बदल गए। ऐसे समय में जब कोई आपको पानी नहीं पूछता, वहां के एक डॉक्टर अपने पैसे से खरीदकर मेरे लिए जूस लेकर आया। डॉक्टर्स ने ये विश्वास दिला दिया कि मैं यहाँ से स्वस्थ होकर ही घर जाऊंगा। घर भी लौट गया, लेकिन डर खत्म नहीं हो रहा था। इसके अलावा कई लोगों की नजरों में गुनाहगार भी बना हुआ था। कुछ मान रहे थे कि दिल्ली में कोरोना की वजह मैं ही हूँ। हालांकि समय के साथ कई लोगों के विचार बदल गए। अच्छी बात ये रही कि मेरी वजह से कोई संक्रमित नहीं हुआ। सरकार ने काफी तेजी से इस पर काम किया और आज टीकाकरण का अभियान चालू है। रोहित दत्ता का कहना है कि हमारे देश ने इस लड़ाई को सबसे बेहतर तरीके से लड़ा है। हम दूसरे देशों को टीका भेज रहे हैं। उन्होंने कहा कि टीका के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रहा हूं। उन्होंने लोगों से भी अपील की है कि टीका लगवाएं। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग न्यूज के लिए।